हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसे नाश्ते की रेसिपी लेके आई हूँ जिसे आप खाएंगे तो समोसा, कचौरी, पकौड़ी सबका स्वाद भूल जाएंगे। इतना ज़्यादा ये टेस्टी रहता है। और सबसे ख़ास बात है कि घर के ही कुछ ही सामान से आप आसानी से बना सकते हैं और कभी भी बना सकते हैं, किसी को भी खिला सकते हैं। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए हमें लेना है दो कप गेहूं का आटा। नॉर्मल जो हमारे घरों में गेहूं का आटा रहता है वही रहता है। तो अब इसमें मसाला डालेंगे। तो मसाला में क्या डालना है, तो सबसे पहले डाल देंगे नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। फिर डाल देंगे कुटी हुई लाल मिर्च। ये मेरे पास लाल मिर्ची थी, उसी को मैं कूट के ली हूँ। और एक चम्मच सफ़ेद तिल और एक चम्मच बारीक कटा हुआ धनिया पत्ती। फ्रेंड्स, अगर सफ़ेद तिल है तो डालें, नहीं है तो कोई बात नहीं। और आधा चम्मच अजवाइन और काला जीरा है, उसका भी टेस्ट फ्लेवर इसमें अच्छा आता है। और साथ में ही डाल देंगे एक चम्मच तेल, ये मोयन का काम करेगा, लेकिन मोयन अभी नहीं डालना है। पहले आटा को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, उसके बाद डालेंगे। तो देखिए ये आटा अच्छी तरह से मसाला सब मिक्स हो चुका है। तो अब इससे ना क्या करेंगे, दो चम्मच निकाल के रख लेंगे कोई अलग बाउल में, इस तरह से। ज़्यादा नहीं रखना है, दो ही चम्मच, बस इतना। तो अब ये मोयन डाल देना है, डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि खस्ता बनाना है इस नाश्ते को तो थोड़ा सा मोयन डालना तो ज़रूरी है। यदि ज़्यादा डालेंगे तो ज़्यादा तेल सोक करेगा और कम डालेंगे ना तो थोड़ा सा कम सोक करेगा, तेल खींचेगा मीन्स। तो अब क्या करेंगे, पानी डाल के सॉफ्ट आटा लगा लेंगे। बहुत ज़्यादा गीला भी नहीं रखेंगे और सख्त भी नहीं रखेंगे। तो अभी आटा लग के रेडी हो गया है। तो अब इसे सेट होने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देते हैं। दूसरी तरफ क्या करेंगे, जो सूखा आटा हमने लिया है ना, उस अब उसे घोल लेंगे। तो उससे पहले इसमें थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर डाल देते हैं कि कलर सुंदर आए। आप चाहें तो चुटकी भर हल्दी पाउडर भी डाल सकते हैं। अब पानी से घोल लेंगे, थोड़ा थोड़ा करके पानी डालें, लेकिन आटा पानी लेता है तो आप थोड़ा सा ज़्यादा भी देंगे ना तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पतला घोल रेडी करना है। तो हमने इतना आटे का पतला घोल रेडी कर लिया है। तो अब क्या करेंगे, अब इसे हम साइड में रख देंगे। ये थोड़ी देर बाद ना थोड़ा सा और गाढ़ा हो जाएगा। तो दूसरी तरफ क्या करना है, हमें एक आलू का मसाला बनाना है। तो अब ये दो तरह का आलू लग रहा है, एक लाल आलू था, एक सफ़ेद आलू, दोनों को हमने मिला के उबाल दिया था, इसलिए ये दो कलर का दिख रहा है। आप टेंशन ना लें कि हल्दी डला हुआ है क्या। तो अब इसमें मसाला डालेंगे। तो मसाला के लिए सबसे पहले नमक डाल देंगे थोड़ा सा, और आधा चम्मच के करीब लाल मिर्ची पाउडर, एक चौथाई चम्मच चाट मसाला, और टेंगी टेस्ट के लिए मैं डाल रही थी, है तो डालें, नहीं है तो कोई बात नहीं। और आधा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर डालेंगे, साथ में ही थोड़ा सा कटा हुआ धनिया पत्ती, और आप और भी अदरक डालना चाहते हैं तो अदरक भी डाल सकते हैं। अब साथ में एक मुट्ठी के करीब बारीक कटा हुआ प्याज और दो से तीन कली लहसुन को ग्रेटर से ग्रेट करके डाल देंगे। यदि प्याज खाते हैं तो अच्छी बात है, और नहीं खाते हैं तो कोई बात नहीं, बिना प्याज का भी बनाएंगे तो काफ़ी टेस्टी लगेगा खाने में। तो देखिए हमने लहसुन को भी घिस लिया है।
तो अब मसाले को अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। एकदम चटपटा मसाला बन के रेडी हो गया, टेंगी टेस्ट लगता है, सिंपल है, इसमें तो हमने कुछ भी नहीं डाला है, उसके बाद भी ये टेस्टी लगता है खाने में। तो अब इस मसाले को क्या करेंगे, हम साइड में रख देंगे। अब इस आलू के मसाले को साइड में रखेंगे और साथ में क्या करेंगे, इस आटे को दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। बड़े साइज़ का लोई बनाना है तो हमने बड़े साइज़ का लोई बना लिया है। तो अब इसे बेलेंगे। तो बेलने के लिए थोड़ा सा इसमें सूखा आटा लगाएंगे। आटा लगा के पतला बेल लेना है, ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है, ज़्यादा पतला भी नहीं रखना है कि रोटी फट जाए, ज़्यादा पतला हो जाएगा तो। अब मोटा रहेगा तो कच्चा लगेगा खाने में। तो देखिए हमने बेल के रेडी कर लिया है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखा है, मीडियम ही रखा है। तो अब इसे कट करेंगे। तो कट कैसे करना है, कोई भी एक ग्लास ले लें, कोई सा भी ग्लास, कटोरी, कुकी कटर जो है आपके पास वो ले लें। अब इस तरह से कट कर लें। ये मेरे को सबसे ज़्यादा इजी लगता है कि ग्लास तो सबके घरों में रहता ही है, तो आप आसानी से काट सकते हैं। तो देखिए अब जो एक्स्ट्रा पार्ट है फिर से लोई बना के बेल लेंगे। तो अब क्या करना है, इस आलू के मसाले को इस तरह से जो बेला हुआ है उसमें पतला लेयर में फैला देना है। हल्के हल्के हाथ से फैलाएं, आसानी से फैल जाएगा। तो चारों में इसी तरह से फैला लेंगे। तो चारों में हमने अच्छे से फैला लिया है। तो अब इसको फोल्ड करने का तरीका तो दो तरीके से मैं बताऊंगी। पहला तो इस तरह से है और इस तरह से भी फोल्ड कर सकते हैं। तो ये क्या होता है, इस तरह से फोल्ड करने से ये थोड़ा सा मोटा बनता है, अंदर तक सीखने में थोड़ा टाइम लगता है। और यदि सिर्फ इतना फोल्ड करेंगे तो बहुत अच्छे से सीख जाता है। तो मैं बोलूँगी कि आप इस तरह से फोल्ड करें, ये ज़्यादा टेस्टी भी लगता है खाने में। तो हमने फोल्ड कर लिया है। तो अब बनाना किस तरह से, अब क्या करेंगे, इस आटे के घोल में डीप करेंगे और डीप करके फिर तेल में डाल देंगे। बस इस तरह से फ्राई कर लेना है। बस अब क्या करेंगे, गरम-गरम तेल में इस तरह से डालते जाएंगे। गैस का फ्लेम हाई रखें और आटा का घोल है तो इस तरह से हल्का हल्का छोटे छोटे पीसेस ना तेल में बिखरेगा ही, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो बाकी का सब डाल देंगे और गैस का फ्लेम हाई कर देंगे। तो एक एक बार करके आप पलट लेते हैं। एक साइड सेट हो चुका है। जब सेट हो जाएगा ना एक साइड तभी है पलटे, तब क्या होगा कि चम्मच में नहीं लगेगा और अच्छे से बनेगा। अब इस तरह से पलट के फिर एकदम गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो एकदम गोल्डन कलर का हो गया है पूरा फ्राई। तो अब इसे निकाल लेते हैं। अब निकाल के बाकी का भी बचा हुआ ना और सेम ऐसे ही फ्राई कर लेंगे। ये अच्छे से सेकेंगे ना तो एकदम क्रिस्पी बन के रेडी होगा। एक बात और फ्रेंड्स, जो गेहूं का आटा में हमने डीप किया है ना, आप चावल के आटे में भी डीप कर सकते हैं, वो भी बहुत ही अच्छा बनता है। वो ऐसे भी मैं ट्राई कर रही हूँ बना के। तो आज मैं इस नाश्ते को ग्रीन चटनी के साथ सर्व कर रही हूँ, आप टमाटो केचप के साथ सर्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।